हेलो इस्ट्रेंड ये कुश्यन आपका बैंकिंग आफ रोड टॉपिक्स है अगर आपको इस टॉपिक को ब्रीफली पढ़ना है तो उसके लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वहां से भी आप इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं चलिए कुश्यन स् छी लिखा इस बंग्ड अट टैंगल ओं इसका मतलब यह होता है यह सर्कुलर है इसी को बैंकड रोड बोला जाता है आप देखोिंग तो बैंक्ड रोड किया क्यों उजा था है Yiye मैं आपको बता देता हूं बैंक्ड रोड करने का का यह होता है कि कोई किसी भी circular track पे अगर आप किसी maximum velocity से car को चला पा रहे हो और आप चार हो कि उसी circular track पे मैं और ज्यादा maximum velocity से car को चला सकूं तो आपको क्या करना पड़ता है उस surface को banked कर देना होता है किसी theta angle पर उठा देना पड़ता है तो road को banked कर देने से होता यह है कि अब आप और भी ज्यादा maximum velocity से उस circular track पे car को चला पाते हो बस यह फाइदा होता है इसका ठीक है अब देखो आगे के लिखा है if the coefficient of friction between the wheel of a race car and the road is 0.2 तो coefficient of friction हमें given है तो coefficient of friction का symbol यह होता है ठीक है वो 0.2 दे रखा है यह जो coefficient of friction होता है यह कहां पे act करता है between wheel of a car and tire wheel of a car and road road और tire के beach का जो part होता है जो contact हमें होता है वहीं का होता है coefficient of static friction ठीक है अब देखो आगे क्या लिखा है तो देखो यहाँ पी जो हमसे पूझा है what is the optimum speed इसे भी बताता हूँ पहले हम इस वाले part को नहीं solve करेंगे पहले हम इसे calculate करेंगे ठीक है इसे करने के बाद मैं इसे बताऊ आपको ठीक है तो पहले हम part B को हम solve कर रहे हैं कि हमसे पुझा है कि what is the maximum permissible speed to avoid slipping देखो किसी भी circular track पे आप एक maximum velocity तक ही यह तो banked road है आपकी circular track भी है लेकिन उस circular track को हमने bank कर रहा है तो इस banked road पे हम जो है एक maximum permissible speed तक ही car को चला सकते हैं अगर हम उस maximum permissible speed को cross करते हैं तो हम समारा कार क्या करेगा slip होने लग जाएगा तो मुझे उस slipping नहीं होने देना है मत्तों उससे slip नहीं होने देना है अब मुझे उस maximum permissible speed को भी निखालना है तो उसके लिए जो formula होता आपका यह होता formula V max is equal to under root R into G mu s plus 10 theta divided by 1 minus mu s 10 theta ठीक है यह formula है maximum velocity लेकिन यह formula है यह banked road के लिए banking of road का formula है ठीक है गलती से circular track तो होना ही चाहिए लेकिनों banked भी होना चाहिए मत्तार banking भी होनी चाहिए उसके अब देखो यहाँ पर just value पुट कर दीजिए बागी कुछ नहीं करना है radius आपको कितना दे रखाए 300 meter G का value 9.8 पुट कीजिए आपको पता होगा G का value 9.8 होता है mu s कितना दे रखा 0.2 10 theta 15 degree है ठीक है तो 10 15 degree यहाँ पर आ जाएगा divided by यह 1 minus mu s कितना दे रखा 0.2 into 10 15 degree अब देखो 10 15 degree का value कितना होता भी बताता हूं यह आपको exam में given होगा ठीक है अगर exam में given नहीं हुआ तो आपको 10 का table दिया जाएगा वहां से आपको इस value को fine करना पड़ेगा यह हो 0.2 प्लस इसका जो value होता है 0.267 होता है 0.267 ओके और यह हो जाएगा आपका 1 minus 0.2 into 0.267 अब देखो V max कितना हो जाएगा आपका यह हो जाएगा आपका 300 चलो इसे multiply कर देते हैं 3721, 3824, 2 carry 3927 और यह 29 आजाएगा यहाँ पर 0 आजाएगा फिर यह यहाँ पर decimal आजाएगा ठीक है और इससे plus करते हैं तो यह हो जाएगा आपका 0.467 यह हो जाएगा आपका 1 minus यह हो जाएगा आपका 2 साउंज ओ 14, 2 6 ओ 12, 13, 2 2s ओ 4 and 5 यहाँ पर 0 आएगा 0.0 यह V max is equal to हो जाएगा आपका इसे मैं calculator से multiply कर रहा हूं ठीक है फिर बताता हूं आपको यह आ रहा है आपका 1372.98 और इसकी value आएगा आपकी 10 में से 4 गिया कितना होगा आपका 6 then again 9 में से 3 गिया 6 फिर यह हो जाएगा आपका 9 में से 5 गिया 4 फिर यहाँ पर आजाएगा आपका 9 फिर यहाँ आजाएगा 0 तो इसे मैं calculator से divide कर रहा हूं इसे आगे यह V max हो जाएग आपका यह आ रहा है आपका अंडरूट 1450.433 अब देको इसका जो अंडरूट होता ना इसका अंसर दिया है वो यह दे रहा है 38.08 इसका मैं से अंडरूट आता है ठीक है maximum velocity इतना मीटर पर सेकेंड आएगा लेकिन NCRT ने इससे जो है round off करके लिखा है 38.1 मीटर पर देको यहाँ पर decimal के बाद दो डिजट है लेकिन decimal के बाद अगर आपको एक डिजट लिखने है तो इससे आपको क्या करना पड़ेगा ड्रॉप करना पड़ेगा यह जो 85 से ग्रेटर है तो अगर यह 85 से ग्रेटर है तो हम 0 का साथ 1 add कर देते हैं इसलिए यह round off करके इस तर चलती है तो उसके टायर के गिसते हैं लेकिन हमें यहाँ पर क्या करना है एक तो इसा तब ही पॉसिबल होगा अगर हम इस ground को जो है frictionless consider कर लें क्या consider कर ले frictionless consider कर लें तो interesting चीज यहाँ पर यह है कि कि किसी भी road को अगर आप banking कर देते हो उस road की उसे theta angle उठा देते हो तो अ आप उस circular track पे car को चला पा तो banking of road करने का यही फाइदा होता है कि frictionless surface होने के बावजूद भी हम उस पे car का circular motion perform करा सकते हैं लेकिन यहाँ पे हमें to avoid wear and tear का मतलब यह है कि वो यह चाह रहा है कि यह tire जो है वो wear and tear ना हो मतलब घिसे ना तो उसके लिए हमें क्या कर मानना friction है इसकी value हमें 0 माननी पड़ेगी समझे रहो तो यह जो formula को मैं दुबारे लिख रहा हूं यहाँ पर Vmax is equal to यह तो को r into g है तो यह r into g हो जाएगा यह mu s की value बस मुझे 0 पूट कर दीने है क्योंकि यहाँ पर मैंने इसे friction less मान रहा है इस surface को ठीक है तो यह mu s की value तो 0 हो जाएगी और यहाँ पर आ जाएगा यह 10 theta यह divided by यह 1 minus mu s तो 0 हो जाएगा तो 0 into 10 theta यह Vmax जो आएगा आपका यह आ रहा है under root rg 10 theta divided by 1 minus 0 into 10 theta तो 0 हो जाएगा तो divided by 1 आ जाएगा ठीक है यहाँ पर तो बैसे यहाँ पर just value put कीजिए बागी कुछ नहीं करना radius आपको कितना दे रहा है 300 meter g का value कितना दे रहा है 9.8 यह theta कितना दे रहा है 15 degree तो यहाँ पर Vmax is equal to हो जाएगा आपका 300 into 9.8 into 10 15 degree की जो value होती है 0.267 होती है ठीक है तो यह Vmax आ जाएगा आपका अगर आप इसे multiply करते हो तो मैं इसे calculator से multiply क बताता हूं आपको यह आ रहा है आपका 784.98 और इसका जो अंडर रूट आता है वो आता है आपका 28.1 meter per second तो यह question आपका complete हो जाता है ठीक है